नमस्ते एवरीवन सभी ने कुछ न कुछ भगवान श्री राम अयोध्या मंदर के बारे में बोला है और आज मैं इस यूट्यूब में जो है कुछ फोटोज शेयर कर रही हूं जो कि मैंने मुझे कई लोगों से मिली हैं और मैं आज कुछ राम मंदर भगवान श्री राम में बोलना चाहती हूं तो वहां पर आपने प्रतिमा लगा दी तो गौड हाव पावर ठीक है तो क्रेट आपल अनौल लेकिन जैसे कि क्या बारिश हो रहा है या कुछ रहा है तो वह जो छोटा सा जोपडी वह कितने दिन टिकेगा लाइक फर वाइन जनरेशन और टू जन जनरेशन और थ्री जनरेशन तो वी नीड तो मेक वरी बिग टैंपल्स एंड उसमें जैसे स्टून्स यूस करते हैं उसको तराशते हैं और इस तरह से लगाते हैं तो उसकी डूरबिल्टी जो है वह बढ़ जाती है और इट इस इट अग्जिस्ट पर लाउं लाउं से तो आप अभी वाट इस इंटेंशिन विहांद इस क्योंकि आचकल के बच्छों को यहीं नी पता है कि भगवान शीराम कौन थे आचकल के बच्छों को यहीं पता है कि सरस्वतीजी कौन है इवन कि आप मंandır में फोटो रग दी जे उन्हें कौन से भगवान है बताई तो मैं आपको यहीं बताना चाहते हों कि बच्चों को बता ही नहीं है बच्चों को आज में पूर्ट डबलते कि ऑपदा है कंपीूटर पता है था सपीडरी अज perché मेरे रचीच करोदे वाइन हम लाज18-12 कि मैंने थोड़ा थोड़ा टाइपिंग करना शुरू किया और मैंने जब करना इस्टार्ट टू वर्ट तो मुझे धीमधी में सारी बाते आ गई और उसी प्रकार से जो है एक मुझे जैसे जो होता है कंप्यूटर में टिफिन लैंग्विज़ होती है पाइथन है जायसे मै पढ़ती रहती हुँ देखती रहते सुनती रहती हूं तो इस तरह से मुझे नॉलेज नहीं अचली कंप्यूटर के बारे में तो कंप्यूटर वही होता है कि everything computer is very good like that आप एक क्लिक करिये तो ऐसे हो रहा है यह करिये तुरन इंस्टेंट जो है आपका सारी चीजे उसमें हो रही होती है तो I don't have much knowledge on computer बट मुझे लगता है कि बच्चों को आज केवल यही knowledge दी जा रही है computer आज कि मैंने देखा है कि यही बगरा में लोग जो है कोई electronics में जाना नहीं चाहता ना कोई electrical में जाना चाहरा है ना कोई medical में जाना चाहरा है everybody wants to go in a computer soft and hardware तो क्योंकि in a big cities and everywhere is a like a software industries and IT information technology is there तो हर वेक्टी जो है वहीं जाना चाहरा है even कि जो qualify नहीं कर पाते हैं उनको private colleges में भेज दिया जाता है तो वहाँ with the help of the money and the donation and all तो they are doing the courses and all everybody is going there actually what is the impact of that and what is the future of that यह इस पे देखना पड़ेगा कि यह है क्या अक्चली तो ठीक है अभी वो पुराना समय था आज यह नया समय है तो नई अपडेट्स हैं इस तरह से नई बाते चल रही हैं कि इस तरह से हमारे जीवन में आता है तो मैंने एक बार आपको बताये था कि जैसे जैसे देवत तो बढ़ता है वैसे उसे पापत भी बढ़ता जाता है इस तरह से मैंने आपको बताया था और लेकिन कभी कभी यह क्या होता है कि दोने चीजे बराबर भी होती तो इस तरह से भी होता है तो आ पर अने को महापुरुश आए और लेकिन जो है बहुत कम लोग हैं जो उनको याद करते हैं जो आज का आज का हमारा पढ़ाई का जो एजुकेशन है जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है उसमें हम भगवान को भूलते जा रहे हैं लेकिन थोड़ा बहुत हमारे बैक ग्रोंड म यह है कि I have to develop a child or the children like that कि कुछ एक ऐसे बच्चे मुझे चाहिए तैयार करने हैं मुझे कि जो इस दुनिया को बदल सकें इस दुनिया को बचाना भी होता है दुनिया को finish या खतम भी करना होता है या destroy भी करना होता है तो इस तरह से रहता है तो हमें इस तरह के बच्चे प करने तो बच्चों को उस पात पे कैसे ले जाएं तो यह बहुत important है अब यह राम मंदिर जो है इतना भव है आलिशान मंदिर बना है उसमें जो कारिगीरी है तो बच्चे इसको देखेंगे कि हमारा बहुत सुन्दर सा है इट इस नॉट नेसरी अवरी ताइम धाट यह मेरी मुझे एक्चली यही पसंद है तो मैं अपनी लाइकिंग बता रही कि मुझे एक्चली क्या पसंद है तो मुझे बहुत अच्छा सा सब कुछ रहता है यह तो मुझे अच्छा लगता है देखने में कोई भी सुन्दर सी मूरत है या कुछ है तो मुझे अच्छा से आप जाएए तो देखिए देखिए पिकॉक है उसको देखिए कितना अच्छा लगता है देखने में कबूतर है तो जब आप कबूतर को देखेंगे पिकॉक को देखेंगे तो यह कैन डिफरेंशेट आपने कबूतर को कभी देखें खाते वे नीचे कुछ भी नहीं है तो ऐसे से करते रहते हैं तो मैंने कहा कबूतर तुम इधर आ जा खाना तो इधर है तो इसे खालो देखिए उनकी बी कितनी चोटी सी है तो दे टेक मिलेट से नौल चोटे-चोटे दाने खाते हैं अगा देखिए तोड़ा बड़ा खाता है उसी तरह से different animals होते हैं उनका food is a different kind of होता है तो उसी प्रकार से जो है आप दो मूरत लीजिए उनको उसको differentiate करिए कि यह मूरत कैसी है तो आज मंदिर का निर्माड हो रहा है महाँ पे लोग जाएंगे आएंगे तो इससे तो revenue जनरेट होता है डवलप होता है लोग आएंगे जाएंगे खाएंगे पीएंगे इस तरह देखी कितना वैवसाइज बिजनस कितना फैल रहा है लोग की earning और ही लोग को job मिल रही है लेकिन साथ में हम वहाँ से भगवान से connect हो रहे हैं एक अन्न पावर से connect हो रहे हैं और जो भी वहाँ पर seriously जा रहा है या घूमने भी जा रहे हैं या कुछ भी जा रहे है बट कहीं न कहीं माइंड में कुछ ना कुछ impressions तो रहते हैं यह generation to generation it will be good for अब यह सोचे मंदर कितने सालों तक रहेगा सोचे कितनी जनरेशन तक रहेगा फिर उसमें यह उतना एक घर है पांस साल है फिर कुछ दिन बाद हम वाइट वाइट वाइश कर आता है अचकल तो देखिए पेंट सा गये हैं तो जरुत नहीं पड़ती इतना फिर उसके बाद यह हैं लेकिन देखिए कि पेंट जब खराब होता तो बहुत ही खराब लगता है और यह उतना एक बार चड़ाना एक बार उतारना बहुत मुश्किल होता है एक बार अपने अप्लाई किया फिर रिमूव करना तो वाट इजी तो रिमूव एंद अप्ला कि आपको लगता है कि इस तरह से है तो यह अब देखिए आप देखिए पिकॉक की वाइस सुनिए आप किसी और की वाइस सुनिए तो इस तरह से है आप एक तो डिफरेंट वाइस और इन डिफरेंट स्टॉक्चर्चर्स अंदर डिफरेंट फीचर्स तो इस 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 इंप experience देखिए आप उनके सिर्पे मुकुठ है मुकुठ के साथ की खिक baru बी है और जो है उनकी माला है और बहगार artists rule कैसे हैं देखिए हॉ कुछ पेहने रहते हैं चाल जाल जैसे रहता है About पर जो हो पर रहते हैं और उनके सनेक्स हैं गले में हाथ में सब जगे इस तरह से है ब्रह्मा जी देखिए उनके दाड़ी क्या बोलते एंग्लिश में इस तरह से है उनका तो इस तरह से है तो आप देखिए उनके कितने मुख हैं तीन है किसी किसी डीटे के फाइब भी होते हैं पंचमु की जैसा अन्मान जी है और भगवान विश्नु के हैं ऐसी शंक्रवगान जी के त्रिशूल है तो सभी लोग अश्रस्त से युक्त होते हैं तो आप बताइए इसमें शंक्रवगान जी है भगवान विष्णु है और ब्रह्मा जी बताइए सब में सबसे ज़्यादा कौन अच्छा लग रहा है तो यह देखना पड़ेगा कि सबसुत हैं तो इस तरह से ब्रह्मा जी बारे में कोई सोच्ता है क्या है तो ब्रह्मा जी तो प्रह्मा जी कि है देखें घवान विष्णु में परवन विष्णु के नावल से पौड झाम क्रियों और देखें जब तो it's energy as well what mother is thinking as well as what mother is eating like जैसे कह देना कि आप जैसे जैसे आपका दूसरे बच्चे आप सुबोट के कैप्पिल खा लिया दूद पी लिया खाली पेट नहीं रहे और तो इससे जो है बच्चों में complexion अच्छा रहता है और आप विटामिन C ले रहे हो आप टामाटर खा रहे आप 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 डार कांप्लेक्शन की बात करते हैं तो वहाँ there is some कुछ blockage है या कुछ है या आपने खाना नहीं खाया आपने पता लगा दो वे तक आपने खाना ही नहीं खाया आपने breakfast ही नहीं लिया और बच्च जब बच्चा डेवलप हो रहा होता है तो आपने उस खान of all these things to take care of both mother and the children's it is responsibility of father must essential for both children's and the mother to this is very important तो अब राम मंदिर है अब देखे भगवान राम सीता जी के साथ जा रहे थे भगवान राम को अच्छी वनमास मिला लेकिन सीता जी चाहती है घर पर ही रहती लेकिन नहीं उन्होंने का मैं आप इससाच चलूँगी अब अब उनके लक्षमर जी ने बोला लक्षमर जो है उनकी जगे अदों ईनकी चड़बातिका रक्के किया तो इस तरह से रहता है आप बिगुरू होते है औंकी चेहर होती है तो चेहर रखे वो भी कर सकते बट उसमें कोई बैट जाता है तो अबें को बतार सहता है तो we evaluate the sacrifice of each other तो that is important तो बच्चो को ये सब सिखाना है बच्चो को पढ़ाई तो करानी है क्योंकि वो पढ़ेंगे नहीं तो बोलेंगे कैसे यदि उनको हिंदी नहीं आती इंग्लिश नहीं आती how they will speak all these things तो बच्चो को हमें सिखाना ही रहेगा पढ़ाना ही रहेगा तो हमारा ये सब भी बहुत आवश्यक है तो एक भव्यालिशन मंदिर बना है मैंने देखे थे मैंने टीवी में भी देखा कई वीडियोस भी देखे और मोदी जी ने जो है वहाँ पे बहुत अच्छा सा अरेंज्मेंट था और जो है भगवान की प्राण प्रतिष्ठा जो है बहुत ही भली प्रकार से हुई थी और मैंने सुना है कि भगवान की कई मूर्तियां थी और जो है उनका अलग अलग जगे उनको रखा गया इस तरह से इस तरह सारी बाते थी तो मैं मुझे अच्छी ज्यादा नॉलेज नहीं है इन सब चीजों के बारे में लेकिन जो है वहाँ पे लेकिन अभी तक मैंने राम दरबार नहीं देखा वहाँ पे तो यूजली भगवान राम का है लेकिन वह आयोध्या में जन्व भूमी है इसलिए जो है वहाँ पे भगवान राम की प्राण पर तिस्ठा हुई है और जो है इस तरह से है तो आने वाले समय में लोग जाएंगे लोग अपनी संस्कृति को जानेंगे और हर एक सिटी में जगे जो है एक नदी होती है तो जैसे हमारे कानपुर में गंगा नदी है अविध्या में शरीओ नदी है इस तरह से है मुना दिखे देली में है तो यह सब बहुत ही इंपॉर्टेंट है यह सब चीजे तो आज हमें जो है फार्मिंग पर ध्यान देना है हमें नदियों की पुरिफिकेशन पर ध्यान देना है कि शुद्ध जल होना चाहिए, शुद्ध वाई होने चाहिए शुद्ध उम्रदा होनी चाहिए जो कि हमारी लाइफ के लिए बहुत अशेंशल है तो we are in ocean of life energy तो life energy जो है what we inhale or exhale we are exhaling the good thought the good thought and the good energies in the environment if we are exhaling the bad thoughts and the bad energy will be in the environment and again that we will inhale that at the same time what we are thinking at that time तो हम जो सोच रहे हैं तो वही energies हमें cover करेंगी तो जो हमारा physical world है जो energy world है तो बोत work simultaneously तो जिस प्रकार से जैसे काम करेंगे वैसे वो energies जो है हमारी work करती है तो हमें इस तरह से देखना है यदि हमें तो अभी हम लोग के कितने यूग थे तो सत्यूग सत्यूग लाना है हमको सत्यूग में कौन सी नदीव हैती है यह भी देखना पड़ेगा तो इस तरह से है तो बच्चों को जो है आज कल हम लोग वैसी knowledge दे देदें पुरानी नहीं है पुरानी पढ़नी पढ़ेगी भूल जाते हैं कुछ दिन याद यहीं है फिर रिवाइस करना पड़ता है फिर से जो है देखना पड़ता है क्या था अब दखे़ाश पड़ तो एतना सारा पड़ा है यहिए फें वह याद नहीं हाता है अब देखेंकित कितना सारा बहुत मुश्किल होता है लिखना तो वह रिव आईस करना पड़ता है फिर मेंमराईज करना पड़ता है तो यहीए बुक क्या एक्षली लोग लिख लिख गए उनको पढ़ा फिर लोग नहीं लिखा इसी तरह से सब कुछ चो है बहुत पाफिक्ट होता जाता है एक बार फिर से हम लोग बोलेंगे आज संडे है और संडे जो है भगवान सूर्य का दिन होता है और भगवान कृष्ण भगवान सूर्य भगवान विष्णु सब एक ही ही है भगवान राम सब एक ही है तो आज का दिन बहुत अच्छा है ये वीडियो पोस्ट करने का तो हम लोग बोलेंगे जय जय श्री राम जय सीता राम भग्मान विश्नु की जय हो ओम सुर्याय नमा ओम श्यादित्याय नमा ब्रम्मा मुराइतु प्रांद कारी बहनु ससी भूमिय सुतु बुद्ध सर्यु करहा श्रान तिकरावन तू नमस्ते व्रीवन थैंक ये व्रीवन